मेरे किस चैनल पे आप नए आए हूँ तो इसे आप सब्स्राइब ज़रूर करिए और पास में लगे बैल आइकोन को भी क्लिक अवश्य कर लीजे ताकि मेरे दौरा अपलोड करी नई वीडियो आप तक जल से जल पहुँच पाए और जिन लोगों में सब्स्राइब कर रखा है उनके लिए थैक्श हलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप मैं सीमाडेमन मेरे इस यूट्यूब चनल में आपका फिर से एक बार बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ आज मैं आपको इस टॉपिक के अंतरगत मेश राशी वाले जातकों के दस अदबुद गुणों के बारे में ज चान पाएंगे दोस्तों तो चलिए आईए जानते हैं दोस्तों मेश राशी वाले जातकों के दस अदबुद गुण क्या-क्या होते हैं महिला हो या फिर पुरुश हो यह दस अदबुद गुण इन लोगों के अंद्रगत पाई ही जाते हैं इनका सबसे प्रथम अदबु शेतर से जुड़ेवे रहते हैं उसमें मेहनत के बल से ही आगे जाते हैं और उचायों को छुने वाले इनसान बनते हैं इनका जीवन का एक ही मूल मंतर होता है कि ये दिन रात कड़ी मेहनत करें और अपने लक्षों को प्राप्ति करें इसी तरीके से इनका दूसरा बहुत अधिक होती है यानि कि जो भी काम इन्हें दिया जाता है ये बेहत इमानदारी से उसे पूरा करते हैं और फटाफट करते हैं और पूरे उत्सा से उस कारे को करने में ये जुटते हैं और उसे खत्म करने तक ही दम लेते हैं यानि कि खत्म होने तक इन्हें शांती नहीं रहती है उस कारे को ये पूरा करके ही मानते हैं जो भी इन्हें दिया जाता है दोस्तों इसी तरीके से इनका तीसरा अदबुद गुण ये होता है कि ये बहुत अधिक आत्म सम्मानी होते हैं यानि कि इनके आत्म सम्मान को कोई भी ठेस पहुचा है तो इन्हें बिल्क बसंधा अदबुद्गुण यह है कि यह आलसी लोगों को बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं इनके आजपास के लोग benefits आलसी सुभाव के होंगे तो यह इने बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगा और उनके ओपर यह क्रौध बहुत अधिक करेंगे स्लिए आजपास यह आप मेश्राश्रीक वाले जात्कों के आस्पास है तो आप ध्यान रखिए कि उनके सामने आप आलस्ते को प्रावधा ना दे दोस्तों इसी तरीके से इनका पाँचवा अद्बुत गुण यह है कि प्रेम संबंदों में ये लोग जल्दी नहीं पढ़ते हैं लेकिन अगर एक बार पढ़ भी जाते हैं तो अपने प्रेम को कभी भी नहीं बोलते हैं प्रेम के लिए ये किसी भी हद तक जा सकते हैं इनके इसी सुभाव के चलते कई बार इनको मांसिक शोशन भी होता है इनका च्छटा अद्बुत गुण यह होता है कि ये बहुत अधि गुसेल प्रवर्ति के होते हैं क्योंकि मंगल का आदिपत्य इनके ओपर होता है इसलिए इने गुसा बहुत अधिक आता है और जब इने गुसा आता है तो इने समझाने की कोशिश भी व्यर्थ जाती है दोस्तो जब इनका गुसा शान्त हो जाता है तब ये अपनी गल्ति स्वयम ही मान लेते हैं लेकिन जब इन्हें गुसा आए तब हम इन्हें इनसे बात करेंगे या फिर इन्हें समझाने की कोशिश करेंगे तो ये बिल्कुल भी नहीं मानते हैं दोस्तों इसी तरीके से इनका साथवा अद्बुद गुण ये होता है कि ये बहुत अधिक इमान दरी दिखाते हैं दोस्तों हर रिष्टे को इमान दरी के साथ निवाते हैं दोस्तों ये कभी भी दामपत्य जीवन में कभी इनकी तरफ से बेवफाई नहीं मिलेगी दोस्तों ये इनका एक बहुत ही अद्बुद गुण होता है इसी तरीके से इनका आठ्वा ज़्वाव का होता है और ज्यादा तर ये जिद इनको जीवन में सफल भी बनाती है जो भी कारे ये प्रण कर ले कि मुझे ये कारे करना है ये मुकाम मुझे हासिल करना है तो उसको हासिल करे भी ना ये पीछे नहीं हटते हैं बले उन्हें कितनी भी महनत करनी पड़े महनत से भी पीछे नहीं अटते हैं और एक जिद्धी सुभाव की कारण ये सफलता की उचायों को छूने वाले इंसान अपने लाइफ में बनते हैं इसी तरीके से इनका नवा अद्बुद गुण ये होता है कि इन्हें जूट बोलना बिल्कुल भी पसंद नहीं आता है औ हमेशा सत्य का साथ देते हैं और सत्य बोलने वाले लोगों को ही अपने आसपास पसंद करते हैं दोस्तों हमेशा सत्य की राह पर ही चलते हैं यानि कि हम कह सकते हैं कि ये न्याय प्रिये होते हैं यानि कि हमेशा सत्य का ही साथ देंगे कोई इनसे न्याय करने को कहेगा तो तो हमेशा सत्ते के साथ ही खड़े रहेंगे, चाहे इनके सामने कोईसा भी पक्ष आजाए, लेकिन हमेशा सत्ते के साथ ही रहते हैं, इसी तरीके से इनका आखरी दसवा अधवुध गुण यह है, धन के मामले में यह बहुत अधिक लख्की रहते हैं, अपनी कड़ी मेहनत से ये बहुत अधिक धनारजन अपने जीवन में करते हैं और उचाईों को छूने वाले इंसान बनते हैं ये घर का रखरखाओ भी बहुत उत्तम तरीके से करते हैं और घर के निर्णे स्वें लेना ये बहुत अधिक पसंद करते हैं दोस्तों तो ये थे 10 अदुद गुन मेश राशी वाले जातकों के यदि आप भी मेश राशी वाले जातकों के अंतरगत आते हैं तो आप मुझे कमेंट्स के दुवरा जरूर बताईए कि आपको मेरा ये वीडियो किस तरीके का रगा और इस वीडियो को आप ज़्यदा लाइक करें और दूसरों के साथ भी शेयर करें दोस्तों और यदि आपके जीवन में कोई भी समस्या हो तो आप मुझे कमेंट्स के दौरा पूश सकते हैं मैं उसका जवाब आपको अवश्य दूँगी और आप यदि मेरे इस चैनल पर ना आये हैं तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और पास में लगे बैल आइकोन को भी क्लिक अवश्य कर लीजिए ताकि मेरे दौरा अपलोड कर नई वीडियो आप तक जल से जल पहुँच पाई तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई इंट्रेस्टिंग टॉपिक के साथ तब तक के लिए थैंक्यू एंड बाबाई